इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी आसिमाजल D-capsule is a prescription medicine used to treat gastroesophageal reflux disease यानि की acid reflux and peptic ulcer disease by relieving the symptoms such as heartburn, stomach pain और irritation यह पेट में acid को निश्क्रिय करता है और पेट की समस्या को कम करने के लिए गैस को आसानी से पास होने में मदद करता है असिमाजल D-capsule is taken without food in a dose and duration is advised by the doctor dose आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हिल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती है अधिकतर side effect diarrhea, यानि की dust, पेट में दर्द, मुह में सूखापन, सिर्दर्द, और पेट फूलना, यानि की gas बनना है इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं अगर आप इन में से किसी भी side effect को लेकर चिंतित हैं, तो अपने doctor से बात करें इससे चक्कर भी आ सकते हैं, इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है तब तक driving तथा मानसिक एकागरता की आवशक्ता वाली कोई भी गतिविधी न करें यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपको अधिक चक्कर आ सकते हैं लाइफ अस्टाइल में परिवर्तन जैसे ठंडा दूद लेना और गरम चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से बहतर परिनाम पाने में मदद मिल सकती है इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए अगर आपको लिवर से जुड़ी कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए ताकि डॉक्टर आपके लिए उप्युक खुरा क्लिक सके विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद